Hello friends, welcome back to my YouTube channel Infinite Gyaan. So friends, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं variable oxidation states of transition elements. तो हम डिस्कस करेंगे कि ऐसा होता क्यों है, ठीक है। बाकी उनकी जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं वो सब जानते हैं, आपको पता है कि किस किस तरह के वो ऑक्सीडेशन स्टेट्स को वो शो करते हैं, पर क्यों शो करते हैं ये आपको मालूम करना है। तो आप सही लेक्चर देख रहे हैं, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि ऐसा क्यों होता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो हमारे पास में M N O two that is ore, pyrolusite, pyrolusite ore है ये, use to prepare K M N O four, ठीक है। पोटाशियम परमैंगनेट को प्रिपेयर करने के लिए जो पायरोलुसाइट ओर जो लगता है वो है एम एन ओ टू। और oxidation state यहाँ पर मैंगनीज की क्या होती है इसमें, वो होती है जीरो, ठीक है। एम एन ओ टू, यहाँ पर देखिए एक्स हमने एम एन को लिया हुआ है, ओ टू, तो ऑक्सीजन के ऊपर जो चार्ज रहेगा वो क्या रहेगा, माइनस टू रहता है, आप सभी जानते हैं, तो टू, और इसको कैलकुलेट करके हमारे पास में ये आया है। अब काफी लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि पोटाशियम मैग्नेट और परमैंगनेट में क्या डिफरेंस है। ये दोनों सेम नहीं होते हैं, पोटाशियम परमैंगनेट कुछ और है और पोटाशियम मैग्नेट कुछ और है। तो मैग्नेट का जो है, मैग्नेट में ये हमारे पास में उसका और होता है M N O four two negative. यहाँ पर जो चार्ज रहता है वो रहता है टू नेगेटिव, लेकिन पर मैग्नेट में चार्ज रहता है माइनस वन, ठीक है। तो ये आप लोगों ने याद रखना है कि फाइंड आउट करेंगे कि यहाँ पर मैग्नीज की oxidation state क्या होगी। तो अगर आपको इस तरीके से दे दिया जाए तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं कि मैग्नीज को हमने ले लिया एक्स प्लस यहाँ पर फोर हमारे पास ऑक्सीजन है, माइनस टू उनके ऊपर चार्ज है, इसको कैलकुलेट करके हमारे पास में आया इसके पास x plus x is equal to plus six, तो प्लस सिक्स oxidation state जो है हमारा मैग्नीज यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ पर माइनस वन है तो यहाँ पर प्लस सेवन आएगा, ठीक है। तो पोटाशियम मैग्नेट और परमैंगनेट के बीच का आपका कंफ्यूजन क्लियर हो चुका होगा। अब देखते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट्स ऑफ मैग्नीज। जो मैग्नीज है वो वेरिएबल oxidation states को दिखाता है। इसका एटॉमिक नंबर रहता है twenty five. Three D series में हमारे पास में इस तरीके से एलिमेंट दिए हैं, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper and zinc, ठीक है, इस तरीके से दिए गए हैं। तो यहाँ पर स्कैंडियम का ट्वेंटी वन है और यहाँ पर मिडल में हमारा क्या आ रहा है, मैग्नीज आ रहा है। और मैग्नीज देखते हैं आपकी सेंटर में है, shows variable oxidation state, not just manganese but all of the transition elements of variable oxidation states. सिर्फ मैग्नीज ही नहीं, सभी हमारे पास में वेरिएबल oxidation states को शो करते हैं। और इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिलती है मैग्नीज की वो क्या है, three D five four S two, ठीक है।
अब general trends in the chemistry of transition elements, general electronic configuration of D block element is, क्या जनरल जो इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहती है वो क्या रहती है, N minus one, D one two ten, N S one two two, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, एन माइनस वन, यानी कि हमारा कौन सा आ रहा है, डी, डी वाली जो, अ, सबशेल है वो पहले आती है और उसको हम क्या बोलते हैं, penultimate shell means second last shell, ठीक है। तो वैलेंस शेल है माइनस वन से माइनस वन करके हमारे पास क्या आ गई, थ्री डी, और डी की वैल्यू कहाँ तक रहती है, वन टू टेन। डी जो हमारा ऑर्बिटल होता है उसके ऊपर कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, टोटल टेन इलेक्ट्रॉन्स आ जा, आ जाते हैं। और वैसे ही हमारी जो आउटर मोस्ट सेल है, S sub shell contain maximum of two electron, और सेल में टू इलेक्ट्रॉन्स आएँगे। अब हम देखेंगे कि क्या, किस तरह से ये VariableOxidationState को दिखाते हैं। In D block elements three D shell fill before four S is little confusing, ठीक है। क्या रहता है कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स में जो थ्री डी शेल है, जैसा कि मैंने अभी आपको कहा कि थ्री डी जो है हमारी यहाँ पर क्या रहेगी, सेकंड लास्ट शेल रहेगी, और लास्ट वाली जो रहेगी आउटरमोस्ट वो कौन सी रहेगी, एस सब शेल रहेगी, यानी कि फोर एस रहेगी, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो फोर एस सब शेल जो है उसको बाद में फिल किया जाता है, तो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है। As according to Aufbau principle the low energy subshell fill first, तो ऑफबाउ प्रिंसिपल के अकॉर्डिंगली जो लो एनर्जी सबशेल होगी उसको पहले फिल किया जाता है। And up to calcium the same procedure is followed, और कैल्शियम तक हम यही प्रोसीजर ऑफबाउ प्रिंसिपल का फॉलो करते हैं। जैसे कि कैल्शियम का जो एटॉमिक नंबर है वो है ट्वेंटी और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस तरह से रहती है three P six four S two, four S filled first then three D, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रहेगा, जो फोर एस है उसको पहले फिल किया गया है किससे, थ्री डी से, as four S has low energy than three D. ऐसा क्यों किया हमने, क्योंकि जो फोर एस है उसकी जो एनर्जी है वो थ्री डी के मुकाबले कम है। So that's why electronic configuration of calcium is two eight eight two instead of two eight ten. ये भी हमारे पास में एक एक्सेप्शन केस रहता है कि कैल्शियम की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो टू एट टेन ना होकर के टू एट एट टू क्यों होती है, तो वो ही मैंने आपको बताया कि वो इसलिए है क्योंकि फोर एस की एनर्जी लो है देन थ्री डी, ठीक है। इसलिए हमने फोर एस को पहले फिल करा और थ्री डी को बाद में फिल करा, तो इस वजह से हमारे पास में फोर एस में बाकी के जो दो इलेक्ट्रॉन थे वो पहले आए हैं, बाकी के जो आठ बचे वो बाद में थ्री डी में गए हैं। ये अभी तक कैल्शियम तक ये सब हो रहा था, लेकिन अब कैल्शियम के आगे हमारे पास आ रही है डी ब्लॉक एलिमेंट्स जिनमें थ्री डी जो है वो पहले फिल हो रहा है, फोर एस बाद में। यहाँ पर फोर एस को पहले फिल किया गया क्योंकि इसकी एनर्जी कम थी और थ्री डी को बाद में फिल किया गया, ठीक है, इसीलिए इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमें इस तरह से देखने को मिली। क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा जो के शेल है उसमें टू इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, एल में एट, एम में एटीन और एन में थर्टी टू। तो हमने बोला कि क्यों ना हम टू एट टेन करते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, टू एट एट टू हमें देखने को मिला क्योंकि एस पहले आया तो एस को पहले फिल किया, फिर थ्री डी आया, ठीक है। तो कैल्शियम तक क्या हो रहा था कि क्योंकि थ्री डी जो शेल है हमारी सब शेल, उसकी एनर्जी हाई थी और फोर एस की कम थी, तो इसलिए हम थ्री डी को बाद में फिल कर रहे थे और फोर एस को पहले फिल कर रहे थे। But as we move towards transition elements, here we see three D filled first, then four S comes, which makes students more confusable. तो ऐसा क्यों है? Transition elements are called D block elements as here the last electron enters in the D subshell. Transition elements को जो है डी ब्लॉक एलिमेंट्स इसीलिए कहा गया है क्योंकि इनका जो लास्ट वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो डी में, डी सबशेल में ही एंटर करता है। But why we see three D four S in transition elements, it should be written as four S three D. ठीक है, यही आपको कंफ्यूजन है कि क्यों हम थ्री डी फोर एस लिखते हैं, अगर लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन थ्री डी में जाता है तो क्यों हम थ्री डी फोर एस लिखते हैं, हमें लिखना चाहिए four S three D. This is because of the fact that D subshell orbitals has very compact structure and as the electrons enter in the D subshell, its energy gets lower and pushes or repel four s orbitals. ठीक है, तो होता क्या है, जो हमारी डी सबशेल है उसमें जो उसका जो स्ट्रक्चर होता है वो बहुत ही कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर देखने को रहता है। और होता क्या है कि जैसे जैसे उसमें इलेक्ट्रॉन्स एंटर करते हैं उसका डी सबशेल का जो एनर्जी है वो कम होती जाती है, क्योंकि स्ट्रक्चर जो है वो काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट और ज्यादा कॉम्पैक्ट होने लग जाता है और डी सबशेल की जो एनर्जी है वो कम होती जाती है। अब क्योंकि डी सबशेल की एनर्जी कम हो रही है तो वो क्या करेगी, फोर एस जो ऑर्बिटल होगा उसको आगे की ओर को पुश करेगी। अब आप यहाँ पर देखिए क्या बोल रहे हैं हम, थ्री डी है और फोर एस है। अब हम बोल रहे हैं कि थ्री डी पहले भरा जाएगा, फोर एस बाद में। होता क्या था, फोर एस को पहले भरते थे और थ्री डी को बाद में। अब हम बोल रहे हैं कि जैसे जैसे थ्री डी में इलेक्ट्रॉन्स आते जाएँगे, इलेक्ट्रॉन्स आते जाएँगे, इसकी एनर्जी लोअर होती जाएगी और ये क्या करेगा, इस तरफ को आता जाएगा और फोर एस को आगे की तरफ को रिपेल करेगा और थ्री डी जो है फोर एस की जगह ले लेगा और फोर एस को आगे की तरफ को रिपेल कर देगा। ठीक है, ये मैं कहना चाह रही हूँ क्योंकि थ्री डी का स्ट्रक्चर क्या है, कॉम्पैक्ट है और ये इसकी एनर्जी क्या हो गई है, लो एनर्जी हो गई। अब क्योंकि थ्री डी की एनर्जी लो हो गई तो इस वजह से थ्री डी को पहले हम यहाँ पर फिल कर रहे हैं।
और फोर एस को बाद में फिल कर रहे हैं। अब जैसे ही थ्री डी के अंदर एक इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा, वैसे ही फोर एस के अंदर भी एक इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा। पहले थ्री डी में जाएगा, बाद में फोर एस में जाएगा। फिर थ्री डी में दो इलेक्ट्रॉन मान लो चले गए, वैसे ही फोर एस में भी दो इलेक्ट्रॉन चले गए। अब आपको पता है कि एस सबसेल मैक्सिमम टू ही इलेक्ट्रॉन्स को ले सकती है। कितने इलेक्ट्रॉन्स को ले सकती है? दो ही इलेक्ट्रॉन्स को ले सकती है। लेकिन डी में कितने आ सकते हैं टोटल? टेन। अभी तो इसमें सिर्फ दो ही आए हैं, एट इसमें अभी भी बाकी रह गए हैं। तो इसलिए हमने कहा कि जो इलेक्ट्रॉन जो लास्ट में एंटर करेंगे वो डी सबसेल में ही करेंगे, लेकिन डी सबसेल की एनर्जी लो होगी देन फोर एस। और there is very little difference in the energy of both shells, that is three D and four S, but subshell three D energy is bit less than four S. जो थ्री डी जो होगी सबशेल उसकी थोड़ी सी ही, बहुत ही मामूली सी एनर्जी कम होगी देन फोर एस। इस वजह से थ्री डी को हम पहले फिल कर रहे हैं। Now here the electrons of both four S and three D takes part in chemical bonding. अब क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स फोर एस और थ्री डी दोनों के ही पार्टिसिपेट करेंगे केमिकल बॉन्डिंग में, that is the reason that D block element show variable oxidation states. इसी कारण हमारे डी ब्लॉक के एलिमेंट्स वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स को हमें दिखाते हैं। अब देखिए, हमने कहा कि थ्री डी ने क्या करा, फोर एस को रिपेल करा, आगे की ओर को धक्का दिया। तो अब थ्री डी जो है एक तरह से क्या कर रही है, शील्ड बना रही है फोर एस से, फोर एस से शील्डिंग कर रही है अपने लिए। क्यों? क्योंकि अब फोर एस जो एस सब शेल होती है वो क्या रहती है, न्यूक्लियस के करीब रहती है। और न्यूक्लियस क्या करता है, एस सब शेल को अपनी तरफ अंदर की तरफ को खींचने की कोशिश करता है। अब क्योंकि थ्री डी ने उसको बाहर की तरफ को धकेल दिया है, तो अब फोर एस के ऊपर जो न्यूक्लियस की जो अट्रैक्शन पावर हो जाएगी वो थोड़ी कम हो जाएगी। पहले ज्यादा थी लेकिन अब जो है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इस वजह से अब थ्री डी जो है वो क्यों हो रहा है, क्योंकि थ्री डी ने क्या कर दी है, शील्डिंग इफेक्ट वहां पर हमें देखने को मिलेगी। तो देखते हैं the phenomenon in which the penultimate shell, और यहाँ पर पेनल्टीमेट शेल क्या है, n minus one, n minus one means four S minus one, तो that is three D. Electrons acts as, acts as screen और शील्ड। ये किस तरह से एक्ट करेंगे, एज अ स्क्रीन और shield in between nucleus and valence shell electrons, thereby reducing the effective nuclear charge is known as shielding effect. तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है उसको ये कम कर देगी, रिड्यूस कर देगी किसके ऊपर, फोर एस के ऊपर। अब क्योंकि फोर एस जो है वो आगे को चला गया है और थ्री डी नजदीक आ गया है, और थ्री डी की एनर्जी भी क्या हो गई है, लो हो गई है। ठीक है, तो यही कारण है कि यहाँ पर हमें variableoxidationsstate देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि फोर एस में तो इलेक्ट्रॉन गए, लेकिन लास्ट में थ्री डी में इलेक्ट्रॉन गए, क्योंकि थ्री डी में जो है हमारा जो डी ऑर्बिटल है उसमें मैक्सिमम टेन इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, तो दो दो दोनों में चले गए, लेकिन बाकी के जो आठ थे, अगर मान लो एटॉमिक नंबर ज़्यादा है किसी का तो उसके बाकी के इलेक्ट्रॉन बाद में ही एंटर करेंगे डी में, ठीक है, और इसका स्ट्रक्चर और छोटा होता जाएगा और कॉम्पैक्ट होता जाएगा, इसकी एनर्जी और कम होती जाएगी और ये और फोर एस को क्या करेगा, फोर एस से खुद को शील्ड करेगा, ठीक है। तो ये कारण था इसके बीच का। अब हम आगे देखते हैं, यहाँ पर हमारे पास oxidation state का एक ओवरव्यू दिया गया है। The oxidation state of an element can be defined as the degree or capacity of an electron in a chemical compound to lose electron from its valence shell. तो oxidation state क्या है? हमारे किसी भी एलिमेंट की ये खासियत या उसमें ये चीज़ कि वो कितने जल्दी अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है और केमिकल कंपाउंड जो है वो क्या कर रहा है, अपना इलेक्ट्रॉन जब भी लूज करता है तो उसकी हमें उसमें कोई चार्ज हमें देखने को मिलता है। जब वो गेन करेगा तब उसके ऊपर आ जाता है हमारे पास में माइनस चार्ज, और जब वो लूज करता है तब उसके पास आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। For example, magnesium shows a wide range of oxidation states that starts from plus two and goes up to plus seven in its various compounds. ये हमने अभी स्टार्टिंग में देखा कि ये प्लस टू से लेकर के प्लस सेवन तक की oxidation state को शो करता है। However, some of the element exhibit very few oxidation state, लेकिन इनमें से कुछ ऐसे भी एलिमेंट्स हैं जो बहुत ही कम oxidation state को दिखाते हैं। The elements that are included in very few oxidation state are zinc and scandium. Zinc और स्कैंडियम जो है वो वेरी फ्यू oxidation state के लिए जाने जाते हैं। The very few oxidation state of any of the element are because of the fact that they have very few electrons to lose from their valence shell, क्योंकि उनकी वैलेंस शेल में ही इलेक्ट्रॉन कम है। अब जितने वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही वो लूज कर पाएगा। अब क्योंकि इनकी वैलेंस शेल आउटरमोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन ही कम है तो ये लूज भी उतना ही कम करेंगे, ठीक है। For example, scandium has too many d electrons and hence very few orbitals to share electrons with other for very high valency. तो यहाँ पर क्या रहता है कि जो स्कैंडियम है उसकी हमें बहुत ही कम oxidation state देखने को मिलती है, वेरिएबिलिटी ज़्यादा नहीं देखने को मिलती। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि अगर हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देखें तो वो रहेगी one S two, two S two, S आएगा। अब क्योंकि फोर एस में पहले फिल हो जाएँगे फोर एस टू और थ्री डी वन, ठीक है। तो थ्री डी में कितने इलेक्ट्रॉन्स आए हैं, वन इलेक्ट्रॉन आया है। अब क्योंकि इसमें बाकी के जितने भी ऑर्बिटल हैं वो खाली हैं, थ्री डी में कितने ऑर्बिटल रहते हैं, डी जो हमारा सबशेल रहती है उसमें कितने ऑर्बिटल रहते हैं, पाँच। तो पाँच में से सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन आया है, वो भी पूरी तरह से फिल नहीं है, ठीक है। तो अब बाकी के जो चार हैं वो क्या है, अनफिल्ड है। अब क्योंकि ये अनफिल्ड है तो इसके पास बहुत ही कम इलेक्ट्रॉन है शेयर करने के लिए, तो इसलिए इसकी हमें वेरिएबिलिटी कम देखने को मिलती है। The variability of oxidation states in transition elements arises because of incomplete filling of the d orbitals. अब ये जो वेरिएबिलिटी है वो ज्यादातर हमें किस वजह से देखने को मिलती है इनमें, क्योंकि इनकी जो डी सबशेल होती है उसमें इनकम्प्लीट क्या रहते हैं, ऑर्बिटल्स रहते हैं। इनकम्प्लीट ऑर्बिटल्स होने की वजह से ये क्या करेंगे, केमिकल बॉन्डिंग करेंगे ताकि इनके ये वाले जो इलेक्ट्रॉन, ये वाले जो ऑर्बिटल है वो भी क्या हो जाए, फिल अप हो जाए, क्योंकि ये अपनी हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड जो स्टेट होती है उसमें ज्यादा ये स्टेबल रहते हैं, ठीक है। Their oxidation state differ by unity such as, uh, 7, 8, 9, 10। तो इनकी जो ऑक्सीडेशन जो स्टेट होती है वो बहुत ही यूनिटी से डिफर करती है, यूनिटी से जैसे कि 7, 8, 9, 10। In the plus two and plus three oxidation states the bonds formed are mostly ionic. जो हमारे पास जब भी किसी की हमें अगर प्लस टू देखने को मिल रही है या प्लस थ्री देखने को मिल रही है oxidation state, तो वो क्या करेंगे, वो कैसे बॉन्ड फॉर्म करेंगे, उनके बीच में जो बॉन्ड बनेंगे वो कैसे बनेंगे, आयनिक बॉन्ड की फॉर्मेशन वहाँ पे देखने को मिलेगी। In the compound of higher oxidation states ionic क्यों देखने को मिलेगी, क्योंकि हमारे जो भी नॉन मेटल्स होंगे या कोई भी और होंगे जिनको इतने इलेक्ट्रॉन्स की क्या रहेगी, कमी रहेगी, क्योंकि ये क्या करेंगे, अब इनके लिए लूज करना इजी रहेगा, तो प्लस टू इसीलिए आ रहा है क्योंकि इसने ये अपने दो इलेक्ट्रॉन किसी को दे दिए हैं। अब लेने वाला भी तो कोई होगा, तो इस वजह से जो ले रहा होगा उसके ऊपर आ जाएगा माइनस चार्ज और जो दे रहा है उसके ऊपर आएगा पॉजिटिव चार्ज, और वहाँ पर बन जाएगा हमारे पास में एक आयनिक कंपाउंड और आयनिक बॉन्ड वहाँ पर बनेगा। In the compounds of higher oxidation state generally formed with oxygen and fluorine, the bonds are essentially covalent. अब क्योंकि जो हायर oxidation स्टेट्स के होंगे वो जनरली कैसा बॉन्ड फॉर्म करेंगे, कोवेलेंट बॉन्ड ही फॉर्म करेंगे, और वो देखने को मिलता है हमें ऑक्सीजन और फ्लोरीन के साथ। Thus the bonds in plus two and plus three oxidation states are generally formed by the loss of 2 और 3 इलेक्ट्रॉन्स। तो जो प्लस टू और प्लस थ्री oxidation state वो कैसे बनेगी, लॉस ऑफ 2 और 3 इलेक्ट्रॉन से बनेगी, लेकिन जो हायर oxidation स्टेट्स होंगी उसमें शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि उतने इलेक्ट्रॉन्स लेने वाला कोई होगा ही नहीं, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होगा, वो शेयर करेंगे इलेक्ट्रॉन्स। अब for example in M N O four negative M N in is plus seven state. तो हमें पता है कि M N O four negative, अभी हमने पीछे डिस्कस करा कि ये क्या है, परमैंगनेट है हमारे पास। जब हमारे M N O four के ऊपर क्या लगा है, माइनस चार्ज लगा है, वन माइनस लगा है तो वो क्या होता है, परमैंगनेट, और माइनस टू है तो वो क्या है, मैग्नेट है। और इसकी जो oxidation state हमें देखने को मिलती है यहाँ पर मैग्नीज की इस कंपाउंड में, वो क्या है, प्लस सेवन है। अगर हम इसका देखें स्ट्रक्चर तो वो ये क्या करेगा, all the bonds are covalent. यहाँ पर हमें सारे के सारे जो बॉन्ड देखने को मिलते हैं M N O four negative में, वो कैसे रहते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड ही हमें देखने को मिलते हैं। देखिए अगर आप यहाँ पर देखें तो three D five four S two इस तरीके से दिया गया है इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो एम एन ओ के पास कितने रहते हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, दो मैग्नीज के हैं, दो यहाँ पर, दो यहाँ पर, और उसके कितने थे, टोटल सेवन थे। तो सेवन थे तो सेवन इसने प्लस सेवन oxidation state को ये शो करा है, मतलब कि इसने प्लस सेवन जो है यहाँ पर बॉन्डिंग में यूज करे हुए हैं, शेयर कर रहे हैं, ये एक तरह से कोवेलेंट बॉन्ड है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें डबल बॉन्ड देखने को मिला, क्योंकि दोनों ही इलेक्ट्रॉन है तो डबल बॉन्ड यहाँ पर बना है इस तरीके से। और यहाँ पर अगर हम देखें तो हमें सिंगल बॉन्ड देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर एम एन के पास था वन, ठीक है, और इसके पास कितने थे, टू फोर सिक्स, ठीक है, सिक्स थे इसके पास। और इसने क्या करा, इसके साथ में एक यहाँ वाला एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ में शेयर करा है, ठीक है। तो इसके पास टो, इन टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं, सेवन इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं। अब इसके ऊपर माइनस चार्ज इसलिए आया क्योंकि ये क्या करता है, इस तरीके से बॉन्ड को फॉर्म करता है, K M N O four negative, potassium permanganate ये बनता है। अब के इसको क्या दे देगा, प्लस वन के के ऊपर आ जाएगा, क्योंकि ये इसको अपना एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, और इसके ऊपर भी ये भी कम्प्लीटली फिल हो जाएगा, और ये भी इसकी भी जो आउटरमोस्ट शेल है उसमें एट इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। हम सब जानते हैं कि ऐसा इलेक्ट्रॉन्स हमारे जितने भी एलिमेंट्स हैं वो खुद को स्टेबल होने के लिए और अपनी नियरेस्ट नोबल गैस की कॉन्फ़िगरेशन अटेन करने के लिए वो इलेक्ट्रॉन को लूज या गेन करते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही ये के के साथ जुड़ेगा इसलिए ये कंपाउंड बना है, और जब ये जुड़ेगा तो ये कौन सा बॉन्ड फॉर्म करेगा, वहां पर भी हमारे पास में कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म करेगा। शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इसमें देखने को मिलती है M N O four negative में, लेकिन यहाँ पर जो इसकी एक इलेक्ट्रॉन की कमी है उसके लिए वो एक आयनिक बॉन्ड भी इसके साथ में फॉर्म करेगा, ठीक है। तो ये बात अलग है, इसको आप बाद में जान, बाद में आप इसको देखिएगा, लेकिन पहले हम देख रहे हैं कि ये कोवेलेंट बॉन्ड को फॉर्म करते हैं तो वो बात सही है, कोवेलेंट बॉन्ड को फॉर्म कर रहे हैं, और उनकी जो ज्योमेट्री रहती है वो क्या रहती है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री रहती है, ठीक है। एस डी थ्री हाइब्रिडाइजेशन देखने को मिलती है। यहाँ पर बोला गया है कि M N plus seven means three D zero four S zero, loss of seven electrons used in chemical bonding with oxygen form covalent bond, और क्या बना हमारे पास में M N O four negative. Stability of oxidation states, chromium, manganese and cobalt shows a very high oxidation state. Manganese does not exhibit a plus seven oxidate oxidation state in the case of halides, but in compound M N O three F the plus seven oxidation state is known. ठीक है, तो क्या कहा गया है कि हेलाइड्स के केस में ये प्लस सेवन oxidation state को शो नहीं करते हैं, लेकिन M N O three F में हमें देखने को मिलती है। ठीक है, एक्सेप्शन हाइड्रेशन एंथैल्पी, एक्सेप्शन क्या है? Hydration enthalpy of C U plus two is more than C U positive. Copper plus two की जो हाइड्रेशन एनर्जी है वो कॉपर पॉजिटिव से ज्यादा है, which compensates for the second ionization enthalpy of copper. Therefore the copper plus two aqueous is known to be more stable than the copper plus. यानी कि कॉपर का जो एटॉमिक नंबर रहता है वो रहता है 229 और यहाँ पर देखने को मिलती है three D ten four S one. अब क्योंकि फोर एस वन है और आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, वन है, तो अगर और हमने कहा है कि जब हमारे एटम्स, जब हमारे ये एलिमेंट्स क्या रहते हैं, फुल फील्ड और हाफ फील्ड सबशेल को शो करते हैं, तब ये ज्यादा स्टेबल रहते हैं। अब ये तो फुली फील्ड है तो फोर एस से चला जाएगा। As we know that these elements are more stable in their half-filled and fully filled orbitals, as here three d ten is fully filled more stable. From this it is concluded that, that here the loss of one electron takes place only, that is Cu positive. In its second ionization, ये जो सेकंड आयनाइजेशन होती है तो ये एक्वस सॉल्यूशन में क्या हो जाता है, अच्छे से मिक्सअप हो जाता है। तो क्या देखेंगे हम कि two copper two C U positive, यहाँ पर रिडक्शन हो रही है, रिडक्शन होगी तो क्या होगा, ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज होगा, फ्रॉम प्लस वन से जीरो की तरफ को जाएगा। तो रिडक्शन से क्या हुआ, जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो जीरो हो गया, कोई इसके ऊपर ऑक्सीडेशन नंबर नहीं रहा, और यहाँ पर ऑक्सीडेशन होने से इसके ऊपर प्लस टू चार्ज आया है, ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हुआ है, ऑक्सीडेशन हुई है। Now as the hydration energy of Cu2 positive is more as compared to Cu positive because of maximum loss of electrons, to it easily dissolves and form aqueous solution with water molecules. It binds more strongly with water molecules and later get dissolved in it and form aqueous solution. तो क्या होगा, हाइड्रेशन एनर्जी Cu2 positive की ज्यादा होगी then Cu positive, इस वजह से यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ, दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है, तो ये बहुत अच्छे से इफेक्टिवली ये बाइंड कर पाएगा और एक्वस सॉल्यूशन को फॉर्म करेगा। तो इस वजह से हमें कॉपर की जो oxidation state है वो टू पॉजिटिव देखने को मिलती है in comparison to Cu positive. तो ये भी एक एक्सेप्शन केस है कि ऐसा क्यों होता है, तो this is because of the hydration energy. Hydration energy Cu2 positive की ज्यादा है, तो इस वजह से हम इसको लेते हैं, ये इस वाली चीज को हम लेते हैं कि Cu2 positive इसकी ये वाली हम लेते हैं क्योंकि ये अच्छे से मिक्सअप हो जाएगा और एक्वा सॉल्यूशन बनाएगा। तो अगर हम हाइड्रेशन एनर्जी की बात करें तो वो किस तरह से होगी, ये देखिए अभी आपको क्लियरली डिफरेंस देख पा रहे हैं कि किसकी हाइड्रेशन एनर्जी ज़्यादा है और कौन ज़्यादा अच्छे से बॉन्डिंग को फॉर्म करेगा। तो किसकी अच्छी बॉन्डिंग होगी, तो सी ओ टू पॉजिटिव की होगी, तो इस वजह से ये हमें देखने को मिलती है इसकी oxidation state. और हाइड्रेशन एनर्जी जो है मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बताया है आपको कि hydration energy, energy released when one mole of ions undergo hydration in water. तो देखो that is NaCl, sodium chloride. Sodium जो है वो रेड वाला है और क्लोरीन जो है हमारे पास में ब्लू वाला है। तो इस तरीके से क्या होगा, Cl नेगेटिव है और इसके साथ में H positive, H positive, O negative. H positive positive cell जो, जो होगी वो Cl को लेगी और, और H पॉजिटिव जो है जिस तरह Cl के साथ में फॉर्मेशन कर रहा है उसी तरीके से Na पॉजिटिव O के साथ में जुड़ेगा। ठीक है, तो इस तरीके से कंपाउंड जो है काफी अच्छे से एंट्रैप हो जाएगा और इसकी बहुत अच्छे से एक्वा सॉल्यूशन को ये फॉर्म करेगा। तो यही कारण है कि हमारा जो सोडियम क्लोराइड है वो काफी अच्छे से घुल जाता है पानी के अंदर, क्योंकि पानी में क्या होता है, स्पेस होता है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि क्यों वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स जो है हमारे डी ब्लॉक एलिमेंट शो करते हैं, और अब आप खुद भी निकाल सकते हैं इनको कि क्यों ऐसा हो रहा है, आपको खुद समझ में आएगा, आप खुद कोशिश करिएगा। नेक्स्ट हम आयनाइजेशन एनर्जी के बारे में देखेंगे डी ब्लॉक एलिमेंट्स की। आई होप फ्रेंड्स आपको अच्छे से समझ में आया होगा variableoxidationstateof d block elements. मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Till then guys, take care, good bye.